नमस्कार, स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आइए आज के इस वीडियो में हम आपको poshan tracker ऐप में जिन भी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई inprogress लिख के दिखा रहा है उनका वेरीफाई करने के बारे में बताएंगे कि कैसे आप लोग आसानी से जिनका भी inprogress दिखा रहा है, आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है, उनका आप लोग आसानी से यहाँ पे आधार वेरीफाई कर सकते हैं। जी हाँ, इस वीडियो में आपको यही सारी जानकारी देने वाला हूँ और आज की ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है आप सभी के लिए। जैसे कि आप सभी को मालूम ही है कि बिना आधार वेरीफाई किए हम लोग thr भी नहीं दे पाते हैं। तो चलिए जानते हैं किस प्रकार से जो भी लाभार्थी हैं जिनका आधार वेरीफाई inprogress दिखा रहा है उसको कैसे वेरीफाई करेंगे। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए एंड और भी anganbadi बहनों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके।
तो जैसे कि हम poshan tracker ऐप के होम पेज पे आ चुके हैं। होम पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद आपको जिस कैटेगरी में लाभार्थियों का आधार वेरीफाई करने के बाद भी आधार वेरीफाई नहीं हुआ है, inprogress दिखा रहा है, तो आपको सिंपली उस कैटेगरी को ओपन कर लेना है। यहाँ पे चलिए हम गर्भवती महिला की कैटेगरी को ओपन करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि तीन जो लाभार्थी हैं उनका आधार वेरीफाई किया जा चुका है और यहाँ पे चौथे और पाँचवें नंबर के जो लाभार्थी हैं उनका आधार वेरीफाई नहीं हुआ है। यहाँ से आपको एरो पे क्लिक करके चेक कर लेना है। जैसे कि हमने इनका सारा बायोडाटा जो है सही सही डाला है, फिर भी यहाँ पे इनका जो आधार वेरीफाई है वो नहीं हो पाया है। ऐसी प्रॉब्लम लगभग सभी anganbadi बहनों के साथ हो रही है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, जिस प्रकार से हम आपको बताएंगे उसको फॉलो करके आप लोग यहाँ पे inprogress का जो ऑप्शन है उसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम, अ, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। जिस भी लाभार्थियों का inprogress का ऑप्शन दिखा रहा है उसके आगे यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ प्रोफाइल अपडेट पे आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपका पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, जैसे कि इस लाभार्थी का जो आधार संख्या है उसको कहीं पे नोट कर लेना है, जो भी ये आधार संख्या है। और यहाँ पे आपको एक बार चेक कर लेना है कि हमने जिस लाभार्थी का यहाँ पे नाम डाला है वो आधार कार्ड पे जिस प्रकार से नाम है उसी प्रकार से यहाँ पे भी होना चाहिए। और यहाँ पे भी आधार संख्या उसी आधार कार्ड पे जैसा लिखा है वैसा होना चाहिए। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी उसी आधार कार्ड से, अ, मिलना चाहिए। तो इतना आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद ये जो आधार संख्या है वो उसको कहीं पे कॉपी कर लेना है या उसको लिख लेना है। लिखने के बाद सिंपली इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको यहाँ से हटा देंगे। चलिए यहाँ पे हम इसको कॉपी करके यहाँ से इसको हटा देते हैं। यहाँ से आपको क्या करना है, जितने भी आधार संख्या का नंबर है इसको यहाँ से हटा देना है। हटाने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है।
तो जैसे ही हम यहाँ पे सबमिट करेंगे तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई, इस प्रकार का मैसेज आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि इस प्रकार से ट्रायंगल नहीं दिखा रहा था, यानी येलो कलर में जो आ, इस प्रकार का ऑप्शन है वो नहीं दिखा रहा था। इसका मतलब समझिए कि ये जो आधार है वो अभी यहाँ पे वेरीफाई नहीं हुआ है। अभी आपको थोड़ा सा और काम करना है। यहाँ पे इस प्रकार से करने के बाद देख सकते हैं कि ये अनवेरीफाइड हो चुका है। अब हम लोग इसको फिर से वेरीफाई करेंगे। उससे पहले आपको क्या करना है, फिर से आपको थ्री डॉट पे चले जाना है। थ्री डॉट पे आने के बाद यहाँ प्रोफाइल अपडेट पे फिर से आपको आ जाना है। आने के बाद आपने जिस आधार संख्या को कहीं पे लिखा था या कॉपी किया था उसको यहाँ पे हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, यानी उसी आधार संख्या को यहाँ पे हम लोग लिख देंगे। लिखने के बाद फिर से हमको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो हमको यहाँ पे फिर से सबमिट कर देना है। देखिए यहाँ पे हम सबमिट कर चुके हैं तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई, इस प्रकार से आपका मैसेज आ जाएगा। तो उसके बाद अब आपको यहाँ पे लास्ट स्टेप क्या करना है कि यहाँ पे जो एरो का निशान आप लोग देख रहे हैं, इस एरो वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं पहले क्या दिखा रहा था, इन प्रोग्रेस, तो यहाँ पे अब क्या दिखा रहा है, अनवेरीफाइड। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो वेरीफाई वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। आपको इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो भी डेटा है वो यहाँ पे हाइड हो जाएगा, यानी छिप जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाले पे क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे हम सबमिट करते हैं। देख सकते हैं आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट, यानी कि यहाँ पे इनका जो आधार वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी आसानी से यहाँ पे जिस लाभार्थी का आधार inprogress दिखा रहा था वो अब यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, ग्रीन कलर में आ चुका है। तो चलिए हम लोग एक और लाभार्थी जो है उनका यहाँ पे आधार वेरीफाई करते हैं, जिससे कि आपका जो भी आ, समझ में नहीं आया होगा आप यहाँ पे भी समझ सकते हैं किस प्रकार से हमने किया। जैसे कि यहाँ पे आपको पहले एरो वाले पे चेक कर लेना है जिनका inprogress दिखा रहा है यहाँ पे, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे आ जाना है। थ्री डॉट पे आने के बाद यहाँ प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो इनका आधार संख्या है इसको आ, कहीं पे नोट कर लेना है या कॉपी कर लेना है। चलिए यहाँ पे हम इसको कॉपी कर लेते हैं। यहाँ से हम इसको कॉपी कर लिए, फिर इसको यहाँ से हम लोग डिलीट कर देंगे। यहाँ से इस लाभार्थी का जो आधार संख्या है वो पूरा यहाँ से हटा देंगे। हटाने के बाद यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन है इस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई, इस प्रकार से मैसेज आ जाएगा। फिर यहाँ पे देख सकते हैं येलो वाला निशान दिखा देगा। फिर यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं अनवेरीफाइड हो चुका है। तो फिर से आपको क्या करना है, थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद फिर से प्रोफाइल अपडेट वाले पे क्लिक करके यहाँ पे हमने जो आधार संख्या हटाया था उसको यहाँ पे फिर से लिख देना है। बाद आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है।
रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई। तो फिर उसके बाद यहाँ पे जो लास्ट स्टेप है, यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो वेरीफाई वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से देख सकते हैं इस लाभार्थी का भी यहाँ पे जो भी डिटेल्स है वो हाइड हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाले पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं data enter does not match with the Aadhaar. तो देख सकते हैं इस लाभार्थी का जो आधार कार्ड है वो यहाँ पे मिसमैच बता रहा है, यानी कि अभी भी इसमें कुछ गड़बड़ी है जिसके कारण यहाँ पे आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है। अभी फ़िलहाल इनका आधार हमारे पास अवेलेबल नहीं है, इनका आधार वेरीफाई हम लोग बाद में भी कर सकते हैं। लेकिन अब आप लोग इतना समझिए कि जितने भी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई inprogress दिखा रहा है उसको अब आप लोग 100% यहाँ पे उसको वेरीफाई कर सकते हैं। अब आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। उम्मीद है आप सभी को आज के इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को और भी anganwadi बहनों के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपको poshan tracker ऐप से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।